Hello everyone, welcome to education is my future. तो बच्चों, आज हम क्लास फोर यूनिट सेकेंड ये स्टोरी है the little fir tree story है और English marigold fourth NCERT book explanationहिंदी में आपको मिलेगा और ये पार्ट वन है और इसमें आपको वर्ड मीनिंग भी आपको मिलने वाला है। और पार्ट टू हम नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करेंगे क्योंकि वीडियो लॉन्ग हो जाती है, इसलिए हम इसको दो पार्ट में बनाए हैं। तो इसमें हम एक सिर्फ Explanationहिंदी में एंड वर्ड मीनिंग करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में complete question answer आपको मिलेगा। तो चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए हम आते हैं अपने स्टोरी पर। पहले इसके हम कुछ वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं। ये रहे words meaning. Fir tree, fir tree means होता है देवदार का पेड़। बिगेन मीन्स होता है शुरू किया। शेल्टर मीन्स आश्रय एंड, uh, आगे है गेट वेट मीन्स भीगना, काइंड मीन्स दयालु, ग्रांट मीन्स उपहार, स्टोल मीन्स चुराई। ये कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स रहे, बाकी सब, अ, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, इजी है, जो आप पढ़ चुके हैं वही है सिंपल। तो ये यूनिट सेकेंड है, देखिए ये सेकेंड यूनिट है द लिटिल फायर ट्री। तो लिटिल मीन्स होता है छोटा, फायर मीन्स होता है देवदार एंड ट्री मीन्स पेड़, छोटा देवदार का पेड़। ये यूनिट सेकेंड में सेकेंड स्टोरी है, छोटा देवदार का पेड़, द लिटिल फायर ट्री। तो इसमें इस चैप्टर पर देखिए ये रहा चैप्टर स्टार्ट। इसमें एक जादूगर रहते, रहते हैं। इसमें देख लीजिए ये जादूगर हैं। इनको जब अचानक बारिश होने लगती है तो इनको कहीं छाँव नहीं मिलता, तो ये छाँव ढूंढते हैं। तो एक देवदार के पेड़ के छाँव में ये जाते हैं आश्रय के लिए। तो उनके साथ क्या-क्या होता है चलिए वही इस स्टोरी में है। तो मैजिक, मैजिशियन है, ये जादूगर हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Shetty, Shetty the magician was returning home. ये सेठी, सेठी इसका नाम है, ठीक है, इस जादूगर का, मैजिशियन का ये नाम है Shetty. Shetty magician was returning home. Shetty जादूगर घर लौट रहा था।
वाज मीन्स था। सेठी जादूगर घर लौट रहा था। When all of a sudden it began to rain. जब भी फुल स्टॉप हो आपको वहीं पे स्टॉप हो जाना है, ये तो आपको पता होगा, कई बार मैं बता चुकी हूँ। तो वेन जब, जब अचानक बारिश होने लगी, जब अचानक बारिश, सडनली मीन्स अचानक, और बिगिन मीन्स आपको बता चुके हैं, जब बारिश होने लगी तो फिर क्या होता है, इट रेन्ड हैवली, वो बारिश जो है बहुत, बहुत भारी बारिश हो रही थी, बहुत हैवली बारिश थी। Shetty looked around for shelter and saw a pretty little fir tree. तो जो सेठी था, सेठी ने वह कहीं छुपने का अपना तलाश कर रहा था, चारों तरफ देखा तो कहीं उसे एक, जब वो चारों तरफ देखा तो उसे एक सुंदर द लिटिल फायर ट्री, उसे एक सुंदर छोटा सुंदर देवदार का पेड़ मिला, सुंदर छोटा देवदार का पेड़ देखा। फिर जब पेड़ देखता है तो क्या होता है, आगे चल के देखते हैं, इसको पढ़ते हैं। He ran toward it is a fast as he could. जब वो पेड़ को देखा तो वह जितनी तेज़ी से हो सका वो तेज़ी से दौड़ते हुए उस पेड़ के पास गया, क्योंकि बारिश तेज़ थी तो उसको वो भीग रहा था। सून द रेन स्टॉप, तभी क्या हो गया, वो तभी बारिश बंद हो गई, जल्द ही बारिश रुक गई, ठीक है। Shetty was happy that he did not get wet. जब वह रुक गई बारिश तो सेठी खुश हो गया, सेठी वाज हैप्पी, सेठी खुश था। He did not get wet, और वह भीगा नहीं, वह खुश हो गया कि मैं भीगा नहीं, ये जादूगर खुश हो गया कि मैं भीगा नहीं। Thank you, you have been kind to me. तो ये बोलता है, जादूगर ने क्या कहा, धन्यवाद। जादूगर ने कहा धन्यवाद, आप मुझ पर दयालु बने। बारिश, बारिश को बोल रहा है कि आप मुझ पर दयालु हो गए, उसके लिए आपको धन्यवाद बोल रहा है। I would like to reward you. तो वो जब खुश हो गया, अपना बारिश को धन्यवाद दिया। इसके बाद पूछता है बारिश से कि वो उसको, नहीं नहीं सॉरी, इसको ये देवदार वृक्ष को धन्यवाद देता है, ठीक है। ये देवदार जो वृक्ष है इसको धन्यवाद देता है, इस देवदार ट्री को, पेड़ को, इसको धन्यवाद बोलता है। और इससे क्या बोलता है, मैं आपको क्या इनाम, मैं आपको इनाम देना चाहता हूँ। ये बोला ना, I would like to reward you, मैं आपको इनाम देना चाहता हूँ, ये जादूगर ने देवदार पेड़ से बोला। फिर आगे क्या है, कंटिन्यू करते हैं।
Ask for four wishes and I will grant them. तो चार इच्छाएँ आप मांग सकते हो। जादूगर ने बोला देवदार वृक्ष से आप फोर विश मांग सकते हैं, ठीक है, चार इच्छाएँ, चार अपनी इच्छाएँ मांग सकते हैं। I will grant them, और मैं उन्हें पूरा करूँगा, सेड द मैजिशियन. और जादूगर ने ऐसा कहा कि अगर आप चार विश मांगेंगे तो मैं आपका पूरा करूँगा, जादूगर ने कहा। नेक्स्ट पेज आते हैं, पेज नंबर ये ट्वेंटी फोर था, पेज नंबर ट्वेंटी फाइव। चलिए start. The sad fir tree had leaves like needle and no birds ever made their nest on it. फिर क्या होता है आगे चल के, इसके बाद वह जादूगर जो था, ये जो देवदार वृक्ष था ये उदास था, ठीक है, उसको उदास देव, उसको ये उदास देवदार जो सैड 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 फायर, उदास देवदार के पेड़ पर सुइयों की तरह पत्ते थे। उसके पत्ते कैसे थे? निडल, सुइयों की तरह उसके पत्तियां जितने सब थे उसके देवदार वृक्ष के सब सुइयों की तरह थे। And no birds ever made their nest on it. इस पर कोई भी चिड़िया घोंसला नहीं बनाती थी, कोई भी पक्षी कभी अपना घोंसला नहीं बनाए बनाती थी। सो it it said, तो उसने क्या कहा, I wish I had green leaves like my other friend. तो उसने कहा कि काश मेरे पास भी अन्य दोस्तों की तरह हरी पत्तियां होती। देवदार वृक्ष ने बोला काश मेरे मेरे पास भी जैसे अदर ट्रीज के पास, अदर पेड़ के पास जैसे ग्रीन ग्रीन पत्तियां होती, मेरे पास भी पत्तियां होती तो घोंसला आके उस पर घोंसला बनाता, वो चिड़िया आके उस पर घोंसला बनाते पक्षी, लेकिन कोई मेरे इस पे घोंसला बनाने तो आता नहीं है क्योंकि मेरे पत्तियां सुई की जैसे हैं। इसके बाद क्या होता है, नेक्स्ट मॉर्निंग, देखिए नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है। Next morning it is वा it is wish was granted granted, ठीक है। तो फिर अगली सुबह उसकी इच्छा पूरी हो गई। जब अगली सुबह आई तो देवदार वृक्ष की इच्छा पूरी हो जाती है। Soon a goat come along and ate all the green leaves. इसके बाद क्या होता है, जब उसकी सारी पत्तियां, जब अगले दिन उसकी इच्छा पूरी सारी ग्रीन पत्तियां हो जाती हरी हरी, फिर सुबह जल्दी, सुबह जल्द ही एक वन गोट, अ गोट, एक बकरी आती है।
वहाँ आई और सारी पत्तियाँ को खा गई। वहाँ देख लो, ये पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये गोट है ना, ये पत्तियाँ खा रही है। एक गोट आती है और उसके देवदार के सारे वृक्ष की पत्तियाँ को खा जाती है। फिर नेक्स्ट क्या होता है? ओ अरे dear, O pre, dear pre said the fir tree. तो ये देवदार वृक्ष ने क्या कहा? I wish I had gold leaves as goat do not eat gold leaves. तो फिर क्या होता है, देवदार के पेड़ ने क्या कहा, काश मेरे पास सोने की पत्तियाँ होती, क्योंकि बकरियाँ सोने की पत्तियाँ तो नहीं खाती, वो तो ग्रीन पत्तियाँ खाती है। फिर उसने ऐसा सोचने लगा, तो फिर विश ऐसा मांगा। तो फिर क्या होता है, आगे चल के स्टार्ट करते हैं। When the little fir tree woke up the next morning, फिर अगले सुबह क्या होता है, एक छोटा देवदार का पेड़ उठा। तो जब अगले दिन एक छोटा देवदार का पेड़ उठा तो सोने की पत्तियाँ देखकर आश्चर्यचकित रह गया, क्योंकि अगले दिन तो पूरे सोने की पत्तियाँ बन गई। उसने फिर विश्व सोने की पत्तियाँ मांगी थी। It was surprise to see old leaves, वो क्या हो गया, देखकर आश्चर्यचकित हो गया, क्योंकि पूरे सोने की पत्तियाँ बन गई। How happy I am, how कैसे, यह यह कैसे इतना खुश मैं कैसे हूँ, ऐसा बोल रहा है मैं कैसे हूँ। It said, यह कहा। Two men came along and stole the gold leaves. तो इसके बाद क्या होता है, जब सोने की पत्तियाँ हो गई उसकी, तो इसके बाद क्या होता है नेक्स्ट डे कि दो आदमी आते हैं और सोने की पत्तियाँ को चुरा लेते हैं। स्टोल मीन्स होता है चुराना, ठीक है। दो नेक्स्ट डे होता है कि दो आदमी आते हैं और सारे सोने के पत्तियाँ को चुरा लेते हैं उसके। ये देखिए इस पिक्चर में दिख रहा है, ये हैं, ये सब चोर हैं जो सोने की पत्तियाँ इधर हो गई ना गोल्डन कलर में, तो इसको देखो ये चोर चुरा रहे हैं। तो ये आ, सारे दो आदमी आए, सारे उसको चुरा के लेके चले गए। फिर नेक्स्ट क्या होता है, आगे चल के स्टार्ट करते हैं। I wish I had glass leaves instead. फिर उसने क्या बोला, काश मेरे पास इसकी जगह कांच की पत्तियाँ होती, यानी शीशा की, तो चोर नहीं चुराते। Men do you not steal glass leaves. तो जो अगर वह कांच की पत्तियाँ होती तो आदमी नहीं चुराते। फिर अगले दिन देवदार ने ऐसा विश किया, देखिए ऐसा बोल रहे हैं देवदार वृक्ष ने। फिर नेक्स्ट डे क्या होता है, the next day it glass leaves shone in the bright sun.
फिर अगले दिन उसकी कांच की पत्तियाँ तेज धूप में चमक उठती है। अगले दिन अगले दिन उठता है तो उसकी पत्तियाँ पूरे कांच की हो जाती है और वो उसकी इच्छा तो पूरी हो जाती है, लेकिन वो सूर्य की, की चमक से पूरा चमक उठती है। हाउ हैप्पी I am, मैं इतना खुश कैसे हूँ, ऐसा देवदार बोल रहा है। मैं खुश आ, मैं खुश इतना मैं खुश कैसे हूँ। It said, यह कहा। At night the wind blew ho oh all the glass leaves broke. फिर रात को जब हवा चली और कांच के सारे पत्ते टूट गए। जब हवा तेज चलने लगी तो जो कांच के पत्ते थे सारे टूट गए। अब देखिए नेक्स्ट पेज पे आते हैं, page number twenty twenty six. Oh dear, ये क्या यहाँ पे क्या होता है? ओ डियर, ओ प्यारे, सेड द फायर ट्री. ये फायर ट्री ने नेक्स्ट फिर क्या बोलते हैं? ओह ओह अरे, डियर मिस प्यारे, सेड द फायर ट्री, देवदार वृक्ष ने क्या कहा? I like my old needle like leaves best. तो उसने फिर क्या कहा कि मुझे अपनी सुई जैसी पुरानी पत्तियाँ सबसे अच्छी लगती हैं। फिर वो अपने वापस आने के बारे में सोचता है क्योंकि वो, वो कोई उसका सक्सेस नहीं हुआ। तो फिर आगे क्या होता है, उसकी पुरानी जैसी पत्तियाँ से ही वो खुश खुश होने लगा। फिर आगे क्या होता है, leaves for needle leaves best for goat do not eat them, क्योंकि बकरियाँ उन्हें नहीं खाती, उन्हें बकरियाँ भी नहीं खाती। No man can steal them, और उसे कोई मनुष्य चुराता भी नहीं, चुरा भी नहीं सकता वो। The wind will them no harm, और उसे हवा भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकती। हार्म मीन्स नुकसान पहुंचाना, विंड मीन्स हवा, तो हवा भी उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। फिर आगे यहाँ पे कंटिन्यू करना है। The tree went to sleeps, इसके बाद पेड़ सो गया, इसके बाद पेड़ सो गया, ऐसा बोल के वो पेड़ सो गया। When it woke up the next morning, जब अगली सुबह, जब अगली सुबह जब वह उठा तो उसकी, उसकी, उसका जो है सारी सुइयां फिर से वापस आ गई। जब नेक्स्ट डे वह उठता है morning, it had all it needle back again, जब अगली सुबह वह उठता है तो उसकी सारी सुइयां जैसी जो पत्तियां थी वापस आ गई।
फिर यहाँ पे ओह अरे I never was so happy ओह अरे मैं कभी इतना खुश नहीं हुआ था। Said the little fir tree और देवदार पेड़ ने ऐसा कहा कि मैं कभी इतना खुश नहीं हुआ था, देवदार पेड़ ने कहा। तो ये स्टोरी फिनिश हो गई, अभी समाप्त हो गई। अभी हम कुछ इसके डिफ़िकल्ट वर्ड देख लें, न्यू वर्ड्स। प्रिटी मीन्स सुंदर, आपको तो ये न्यू वर्ड्स बता ही दिए हैं। नीडल मीन्स सुइयाँ, लिप्स मीन्स पत्तियाँ, गोल्ड मीन्स सोना, स्टोल मीन्स चुराना। तो ये कंप्लीट हो गया बच्चों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लेना। नेक्स्ट वीडियो आपको जस्ट मिलेगा। Thanks for watching everyone.